नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। मैंने करीब एक हफ्ते पहले एक वीडियो बनाई थी और उस वीडियो में मैंने आपसे शेयर किया था कि जो अभी बेसिक शिक्षा मंत्री द्वारा सदन में एक स्टेटमेंट दिया गया था, लिखित स्टेटमेंट था, जिसमें छात्र और शिक्षक अनुपात के बारे में पूरा डाटा दिया गया था। एक माननीय सदन के सदस्य ने ये सवाल पूछा था, जिस पर तुरंत रिएक्शंस आना शुरू हुए थे और सभी ने कह दिया था कि अब भर्ती नहीं आने वाली है, शिक्षक और छात्र अनुपात बिल्कुल पूर्ण हो चुका है। तब मैंने वीडियो बनाई थी और उस पर आपसे बहुत अच्छे से बात की थी कि जो सत्र होता है उसमें एडमिशन हमारे यहाँ सितंबर माह तक होते रहते हैं। तो अभी जो शिक्षक और छात्र अनुपात दिया जा रहा है ये इस नए सत्र का नहीं है। वो इसलिए नहीं माना जा सकता क्योंकि जब तक पूरा एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता, डाटा फीड नहीं होता, तब तक आप नहीं कह सकते कि क्या शिक्षक अनुपात रहा। हालांकि ये लेटर आपके सामने आ चुका है जिसके तहत फिर से शिक्षक और छात्र अनुपात की कुछ बात कही गई है। तो पहले लेटर देखते हैं, फिर करेंगे बात। और जो वो वीडियो है अगर आपने अभी नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में जाके देखिए कि शिक्षक भर्ती आने के चांसेस अभी क्यों हैं, और वो हल्के फुल्के चांसेस नहीं, काफ़ी अच्छे काफ़ी चांसेस है। बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, उसको जाके ज़रूर दीजिए, देखिएगा। तो देखते हैं क्या दिया गया है। तो सूचना उपलब्ध कराने के लिए कहा गया है पाँच छः दो हज़ार बाईस, आप डेट भी देख सकते हैं। उपर्युक्त विधेयक संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें। परिषदीय विद्यालयों में दिनांक 30 अप्रैल 2022 की छात्र संख्या के अनुसार निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के निहित प्रविधिना माफ़ करिएगा, प्राविधानुसार शिक्षक छात्र अनुपात के आधार पर अनुमन्य पद एवं वर्तमान में कार्यरत अध्यापकों की संख्या जो है वो आपको सात छः बाईस तक अनिवार्य रूप से परिषद के ईमेल पर आपको सुनिश्चित करके पहुंचानी है। तो देखिए, हर बार ये एक प्रोसेस होता है जिसके तहत शिक्षक और छात्र अनुपात को नापा जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई ना कोई आरटीआई भी मांगता रहता है और जो विभाग होता है उसके पास भी अपना एक डाटा कंप्लीट करने की जिम्मेदारी होती है। तो 30 तारीख तक का फिर से मांगा गया है कि आपको 30 तक जितनी भी छात्र शिक्षक अनुपात है उसके आधार पर जितने भी आपके पास डाटा है उसको आपको प्रोवाइड करवा देना है। अब जब ये डाटा अभी प्रोवाइड करा जाने कराया जाएगा, इसके बाद सितंबर माह तक फिर डाटा एक बार प्रोवाइड कराया जाएगा, तब जाके मालूम चलता है कि क्या शिक्षक और कितने छात्र अपने परिषद में मौजूद हैं। 30 अप्रैल तक का केवल मांगा गया है अभी, और अभी अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, करीब करीब चार पाँच महीने अभी और बचे हैं। उसके बाद जाके आपको एक आइडिया लगेगा।
उस वीडियो में मैंने बहुत अच्छे से समझाया था कि क्या रहा है लक्ष्य इस बार बेसिक शिक्षा परिषद में एडमिशन्स का। उस वीडियो को जाके ज़रूर देखिए, उससे आपका दिमाग खुलेगा। और अगर आप डिप्रेशन में हैं और आप अगर ये सोचते हैं कि ये भर्ती नहीं आने वाली, तो वो आपकी सोच बिल्कुल गलत है और क्यों गलत है उसकी भी जानकारी आपको उसमें अच्छे से मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं फिर से मांगा गया है कि क्या छात्र संख्या है और क्या शिक्षकों की संख्या है हमारे प्राथमिक विद्यालयों में, और आपके जो जूनियर होते हैं जिसको हम उच्च प्राथमिक विद्यालय कहते हैं, जो एट तक के विद्यालय होते हैं, उनका भी मांगा गया है। ये समीक्षा होती रहेगी और आप याद रखिएगा 24 में चुनाव केंद्र सरकार का है, उसके पहले आपको शिक्षक भर्ती देखने के लिए ज़रूर मिलेगी। ये दिमाग में सोच के चलिएगा, तो पढ़ते रहिएगा, खाली बैठने की ज़रूरत नहीं है। अब आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि जो लास्ट डेटा दिया गया है उसके बाद फिर से नया डेटा क्यों मांगा जा रहा है, क्योंकि डेफिनेटली उसमें कुछ चीज़ें कम रह गई होंगी, हर चीज़ को उसमें इंक्लूड नहीं किया गया होगा क्योंकि अभी एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी तो ऑनलाइन फीडिंग चल रही है, हर प्राथमिक विद्यालय में जितने एडमिशन हुए हैं उनको पोर्टल में फीड करना होता है, उसके बाद जाके ही आपको जानकारी मिल पाएगी कि कितने बच्चों के एडमिशन्स हुए हैं। कागज़ में, रजिस्टर में एडमिशन्स को वो महत्ता नहीं मिलती है क्योंकि वो ऑनलाइन डेटा नहीं है। तो याद रखिएगा, जैसे किसी विद्यालय में आठ एडमिशन्स किए गए लेकिन उसने ऑनलाइन केवल तीन अभी कर पाया है, तो वहाँ पे सिर्फ तीन बच्चों को ही शो करेगा, बाकी पाँच बच्चों को शो नहीं करेगा डाटा में, क्योंकि वो अभी कागज़ों में ही है, वो ऑनलाइन फीड नहीं हुआ है। टेक्निकल चीज़ों को अगर आप समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये डाटा अभी अपूर्ण है, इसमें बहुत सी अभी कमियां हैं, उसको पूरा होते होते जो लक्ष्य रखा गया है बेसिक शिक्षा में इस बार वो ज़रूर पूरा हो जाएगा और जो छात्र अनुपात है वो बढ़ के घट बढ़ जाएगा और फिर से नई भर्ती की राह खुल जाएगी। कोई भी अपडेट आपको टेक्निकल पॉइंट के संग देखनी हो तो चैनल को फटाफट लाइक और शेयर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। फर्जी की बातों में टाइम वेस्ट करने से अच्छा कुछ टेक्निकल बातें की जाएँ तो मज़े आते हैं। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।